Hello everyone, one word substitution set number four आज हम इस वीडियो में करेंगे। इससे पहले मैं तीन वीडियो सब्स्टिट्यूशन सेट की डाल चुकी हूँ, जिसमें मैंने गेमी, स्टडी और अदर वर्ड से रिलेटेड कुछ वर्ड्स लिए हैं सब्स्टिट्यूशन के। अगर आपको देखने हैं तो मेरे चैनल पे जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं। और ये वीडियो अगर मेरी अच्छी लगे तो please share and subscribe my channel. Start करते हैं आज की वीडियो। ये वीडियो मैंने किन वर्ड से ली है? रिलेटेड टू टाइम पीरियड, जो टाइम को बताने वाले वर्ड्स हैं उनसे। तो जैसे happening once in a year, साल में एक बार होने वाले, तो उनको बोलेंगे सालाना या वार्षिक, ठीक है। Next happening once in two year, biennial, तो जो दो वर्ड से बना है, यानी कि साल, दो साल में एक बार जो होता है उसको, उसके लिए क्या वर्ड यूज होगा? बाइनियल। बाई प्लस एनुअल से मिलकर ये वर्ड बना है। नेक्स्ट है happening once in five years, पाँच साल में एक बार जो घटने वाली घटना है तो उसको क्या नाम देंगे? क्विनक्विनियल। इसको ये पाँच वर्ष में एक बार कौन सी चीज़ होती है? जैसे कि चुनाव होते हैं। और कौन से चुनाव, कौन से इलेक्शन? जैसे कि पंचायत के और लोकसभा के, ठीक है। तो ये है क्विनक्विनियन, पाँच वर्ष में जो एक बार होते हैं। नेक्स्ट वर्ड लिया है मैंने one who is in sixties, जो सिक्सटी की एज में है, सिक्सटी और सिक्सटी नाइन के बीच का, तो उसके लिए क्या वर्ड यूज होगा? सेक्सजेनेरियन। क्या? सेक्साजेनेरियन। इसी तरह से जो सेवेंटी और सेवेंटी नाइन के बीच में, तो उसके लिए सेप्टुरेनियन। क्या वर्ड यूज करेंगे हम? सेप्टुजेनेरियन। नेक्स्ट वर्ड लेंगे इसी तरह से एट्टी से एट्टी नाइन, उसके लिए क्या वर्ड यूज करेंगे हम? ऑक्टाजेनेरियन। ऑक्टाजेनेरियन। और इसी तरह से नाइन वाल, नाइन्टी और नाइन्टी वाली इसके लिए भी नॉन जेनेरियन, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड लिखा है मैंने one who is hundred years old, जो कि सौ वर्ष की हो चुका है, उसके लिए सैनिटेरियन, ठीक है। नेक्स्ट है a period of thousand years, एक ऐसा पीरियड जो थाउजेंड ईयर्स को बताए, तो उसके लिए क्या वर्ड यूज होगा?
मिलेनियम। क्या वर्ड यूज होगा? मिलेनियम, यानी कि हजारों साल में जो घटना घटे वो क्या कहलाएगा? मिलेनियम। नेक्स्ट है, जैसे नेक्स्ट वर्ड लिखा है मैंने, a person who cut precious stones, जो प्रीसियस स्टोन्स को, प्रीसियस मीन्स कीमती, प्रीसियस मीन्स कीमती यानी कि मूल्यवान, स्टोन्स को काटे उसको हम क्या बोलेंगे? लैपिडिस्ट। ठीक है, क्या बोलेंगे? लैपिडिस्ट या मणिकार, मणियों को बनाने वाला, क्योंकि मणि क्या है? वो प्रीसियस स्टोन्स होती हैं, तो उसको शेप देने वाला लैपिडिस्ट यानी कि मणिकार। नेक्स्ट है a person who enters without permission, जो बिना किसी की परमिशन के एंट्री करे, प्रवेश करे कहीं भी, तो उसको बोलेंगे इंटर्डर या घुसपैठिया। क्या कहेंगे? घुसपैठिया। जैसे कारगिल युद्ध में किसने घुसपैठ की थी? पाकिस्तानी सैनिकों ने। कब? इसको हम कैसे कर, उन्होंने क्या किया था? इंटर्डर कारगिल युद्ध में। ठीक है, कारगिल युद्ध से इसको याद कर सकते हैं हम इसको। तो उन्होंने क्या की थी? घुसपैठ की थी। ठीक है, या एक वर्ड जो इंग्लिश में हमने सीखना है वो इंटर्डर थे। नेक्स्ट है a person who forsake his religion, एक आदमी जो अपना रिलीजन त्याग दे, अपना धर्म त्याग दे, उसको क्या कहेंगे हम हिंदी में? पहले हिंदी में जानेंगे इसका meaning. A person who forsake his religion, तो इसको कहेंगे धर्म त्यागी, यानी कि धर्म को त्यागने वाला। ठीक है, या रेनीगेड। क्या वर्ड है? रेनीगेड। नेक्स्ट है a person who talk very little, जो बहुत ही कम बातें करे, ऐसा व्यक्ति क्या कहलाएगा? अल्पभाषी। हिंदी में क्या है? अल्पभाषी। अल्प मीन्स कम और भाषी भाषा वाला। अल्प मीन्स कम भाषा वाला, यानी कि कम बोलने वाला। तो ऐसे को इंग्लिश में रिजर्व्ड क्या कहेंगे? क्या कहेंगे? रिजर्व्ड। नेक्स्ट है ए नंबर ऑफ शिप, एक नंबर ऑफ शिप्स जो पूरे काफिले में शिप्स जाते हैं तो उसके लिए एक वर्ड यूज होगा फ्लीट। क्या वर्ड यूज होगा? फ्लीट। नेक्स्ट वर्ड है जैसे a style full of words, एक ऐसा स्टाइल जो वर्ड से भरा हो, तो इसके लिए हम वर्बोज क्या कहेंगे? वर्बोज या शब्दा आडंबरपूर्ण, शब्दाडंबर पूर्ण, यानी कि शब्दों से पूरी तरह से भरा हुआ लिखने का जो तरीका है वर्बोज। आडंबर मतलब दिखावा। नेक्स्ट है ए स्टोरी इन वर्स, एक ऐसी स्टोरी जो वर्स के रूप में लिखी गई है तो उसको बैलेड, क्या कहेंगे? बैलेड। बैलेड मीन्स गाथा गीत। क्या? गाथा गीत। नेक्स्ट है प्लेन और सेल्फ एविडेंस ट्रूथ। तो प्लेन और सेल्फ एविडेंस ट्रूथ के लिए प्लेन मीन्स बिल्कुल समतल, सम, सामान्य, और सेल्फ एविडेंस ट्रूथ उसके लिए ट्रूइज्म। क्या वर्ड यूज होगा? ट्रूइज्म। मीनिंग क्या है? स्वयं सिद्ध, स्वयं द्वारा सिद्ध किया हुआ। ठीक है। नेक्स्ट है contempt of God. Contempt of God यानी कि भगवान की ईश्वर निंदा, निंदा करना। तो इंग्लिश में क्या कहेंगे इसको हम? ब्लैस्फेमी, ब्लैस्फेमी। तो ये थे हमारे कुछ वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के कुछ words. If you like my video please share and subscribe my channel. Thanks for watching.